हेलो एवरीवन, आज जिस स्टॉक की, जिस कंपनी की हम बात करने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बड़ा स्टॉक है और Indian Market में टॉप 50 के अंदर ये कंपनी आती है। तो ये कंपनी है MRF, आपने थंबनेल से देख ही लिया होगा। तो MRF का स्टॉक जो अभी इंडिया में इकलौता स्टॉक है जो एक लाख रुपए से ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं सबके मन में, इवन मेरे मन में भी, कि क्या हमें MRF में इन्वेस्ट अभी भी करना चाहिए, क्या सही टाइम है, सही प्राइस है, सही valuation है। क्योंकि जब हमने एसीसी सीमेंट का घोटाला सबने सुना होगा, वो दो सौ रुपए का शेयर 9000 10000 तक पहुंचा था, तो वो क्या फेयर प्राइस में था, उसकी वजह से ही बाद में स्टॉक मार्केट गिरा। अभी MRF का जो प्राइस चल रहा है वो एक लाख से ऊपर चल रहा है। तो हम सारा ऑन chart लाइव देखेंगे कि क्या सही टाइम है या नहीं है और इन शॉर्ट MRF है क्या। इसके अलावा बहुत सारे Telegram चैनल फेक खुल गए हैं हमारे नाम से, तो मैं यहां पे अटैच कर रहा हूं अपने चैनल का क्यूआर कोड, तो सिंपली आप इसको स्कैन करिएगा और डायरेक्टली आप ज्वाइन कर पाएंगे हमारे ऑफिशियल Telegram चैनल को। तो सबसे पहले देखो, MRF जो है वो एक बेसिकली 1960 के आसपास एक गुब्बारे बनाने वाली कंपनी थी। इसका पूरा नाम था मद्रास रबड़ फैक्ट्री, मतलब एक ऐसा नाम जिसको बहुत सारे लोगों ने उस टाइम ना सुना होगा ना देखा होगा, बट नाइंटीज के टाइम में जब इस कंपनी ने ऑलमोस्ट काफी सारी सिटीज में इंडिया के अंदर जो बिग सिटी थी वहां पे अपने जब फैक्ट्री आउटलेट या फिर फैक्ट्री सेटअप करे, बिजनेस सेटअप करे, उसके बाद ये स्पोर्ट्स में एंट्री लेते हैं 1980 1990 के आसपास। उसके बाद इस कंपनी को बूम मिला, बहुत अच्छा बूम मिला। इसके जितने भी ब्रांड एम्बेसडर है most of the time sports से ही रहते हैं। इसकी वजह से ये धीरे धीरे टायर्स में भी शिफ्ट हो गया था 90, 70, 80 के आसपास। अब जो शेयर का प्राइस चल रहा है वो बढ़ना शुरू हुआ था 2005 से लेके 2010 के बीच में। उससे पहले ये 200, 300, 150 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था। हालांकि वो भी उस टाइम अच्छा प्राइस था, बट उससे बाकी स्टॉक से कंपेयर करें तो बहुत सारे स्टॉक इस रेंज में ऑलरेडी थे, बट वो यहां नहीं पहुंचे। तो अभी मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूं। नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करेगा, एनालिसिस अच्छा लगेगा वीडियो को शेयर और लाइक करना, इतना हम आपसे एक्सपेक्ट करते हैं। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी आप जरूर करेगा। तो सबसे पहले देखो स्क्रीन पे आपको मैं थ्री मंथ के टाइम फ्रेम में, तीन महीने का टाइम फ्रेम, मतलब एक कैंडल जो है वो तीन महीने की है, सिर्फ आपको लार्जर व्यू दिखाने के लिए। अब यहां पे देखो ये लिस्टेड कब हुआ, 1919 के आसपास, मतलब 2000 रख लीजिए आप मोटा मोटा, ठीक है, ईयर में ये लिस्ट हुआ। उसके बाद यही प्राइस लगभग लगभग यही प्राइस आपको कब मिला, 2009 में। मैं आपको यहां दिखा देता हूं होवर करके ताकि आपको और भी क्लियर रहे। जो इसका लास्ट लो प्राइस था 1700, 1300, वो कब था, 1300 टू 1700, ईयर कौन सा था, 2009।
अब वहां से इसने जो रेस पकड़ी है वो अभी तक रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। अब प्राइस चल रहा है एक लाख ग्यारह हजार रुपए और पांच सौ के आसपास, एक लाख ग्यारह हजार पांच सौ रुपए का एक स्टॉक मिल रहा है। अब आप परसेंटेज तो खुद ही निकाल लेना कि कितने परसेंट ये इंक्रीज हुआ है। ये बहुत मैसिव एक स्टॉक है। अब हम as a trader, as a investor, आप लोग भी क्या अब इन्वेस्ट कर सकते हैं? तो आप लोग जरूर chart पे देखिएगा, स्क्रीन पे देखिएगा, आपको बहुत चीजें देखने को मिलेंगी कि प्राइस कहां चल रहा है। हाई प्राइस साइड में चल रहा है, लो प्राइस साइड में चल रहा है, साइडवेज में चल रहा है। देखो ये साइडवेज का पैटर्न था इसका, इसको इसने ब्रेक करा, उसके बाद इसने नया हाई पकड़ा, फिर साइडवेज बना। मैं एक बार क्लीन कर देता हूं, पहले साइडवेज बना, फिर क्लीन किया, फिर नया साइडवेज बना, फिर इसको क्लियर किया, फिर नया साइडवेज बना, फिर इसको क्लियर कर दिया। अब इसके बीच में ही कोविड का टाइम था, वो भी निकाल दिया। अब मैं इसको थोड़ा सा वन डे टाइम फ्रेम में दिखाता हूं आपको कि एक्चुअल में क्या हो रहा है, है ना। पिछले तीन चार महीने से स्टॉक कर क्या रहा है। अब यहां पे आपको इसका और ज्यादा क्लियर विजन दिख जाएगा। यहां पे लास्ट जो आपको दिख रहा होगा, ये देखिए, ये है मार्च का दो हज़ार बाईस का। उसके बाद स्टॉक बढ़ रहा है, स्टॉक बढ़ रहा है, बट ग्राफ इसका कैसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है धीरे धीरे, है ना। मतलब अभी ये इस रेंज में पहुंच चुका है। आपने बड़ी बड़ी कैंडल्स देखी, बट अब ये धीरे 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 क्या होगा, न्यूट्रल होगा और प्रॉफिट बुकिंग में भी आ सकता है। अब कोविड के टाइम की अगर हम बात करें, हम इसको मंथली कर लेते हैं। अब कोविड के टाइम की इसकी बात करें तो क्या वहां पे आप इन्वेस्ट कर सकते थे या हम लोग इन्वेस्ट कर सकते थे? बिल्कुल कर सकते थे, क्योंकि यहां पे आप देखेंगे जो लो लगा था उस टाइम पे वो फिफ्टी थाउजेंड का था, मतलब ऑलमोस्ट फिफ्टी फाइव परसेंट लेस में आपको ये स्टॉक मिल रहा था जहां पे आज प्राइस था। या फिर उस टाइम का जो हाई था मार्केट का एक लाख, उसका भी फिफ्टी परसेंट आपको ये क्या मिल रहा था, डिस्काउंटेड मिल रहा था, ये मान सकते हैं। तो वो बिल्कुल सही टाइम था, इसीलिए कोविड में जिसने भी पैसा लगाया है वो बहुत बढ़िया रिटर्न में आज मार्केट में बैठा है। बट ऐसा नहीं होता कि मार्केट एक बारी ही मौका देता, मार्केट अगेन एंड अगेन अपने शेप को क्या करता है, रिपीट करता है। ये कोविड का टाइम था मान लीजिएगा, ऐसा एक और टाइम आएगा, फिर एक और टाइम आएगा, बट हमने पेशेंस रखना होता है। इसलिए मेरा जो एक्सपीरियंस बोलता है वो तो ये बोल रहा है कि अभी स्टॉक ऑलरेडी बहुत भाग चुका है, मतलब फिफ्टी परसेंट भाग चुका है पिछले कितने दो साल में। उससे पहले फिफ्टी परसेंट भागने को इसको लगे दस से पंद्रह साल और उतना ही भागने में इसको लगे सिर्फ दो साल। इसका मतलब ये बहुत ज्यादा तेज भागा है, तो अभी ये रुक सकता है, वापिस भी आ सकता है, तो हम उस टाइम का वेट कर सकते हैं अगर हम MRF में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो ये स्टॉक में मेरा ऑब्जर्वेशन यही है कि अभी टाइम नहीं है सही इसमें इन्वेस्ट करने का, टाइम आएगा, पेशेंस रखना है, प्राइस भी सही आएगा, क्योंकि सही प्राइस पे एंट्री करना स्टॉक मार्केट में बहुत बड़ा रूल माना जाता है। अगर आपने हायर साइड पे कोई चीज बाय करी तो फिर आप रिकवर करते रह जाएंगे, आप एवरेज करते रह जाएंगे और आपका पैसा डूबता जाएगा। इसलिए ध्यान रखिएगा, आपकी इच्छा है आप इसमें बाय करें, सेल करें, बनाएं ना बनाएं, बट मेरा एक एक्सपीरियंस जो बोल रहा है वो ये बोल रहा है कि अभी सही टाइम नहीं है। जब सही टाइम आएगा हम भी इन्वेस्ट करेंगे और आप लोगों के लिए भी एक एनालिसिस वीडियो जरूर बनाएंगे।